हेलो दोस्तों, नमस्कार। दोस्तों, रियल Information चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप कैसे हो? I hope कि आप बहुत अच्छे हो, ठीक हो। दोस्तों, आज आपको बता रहे हैं कि safe shop में PAN card बहुत important है। दोस्तों, safe shop में PAN card क्यों important है, हम आपको प्रूफ के साथ बता रहे हैं। दोस्तों, होता क्या है कि जो safe shop है, ये व्यवसाय है हमारा। व्यवसाय मतलब एक अपना खुद का बिजनेस, और बिजनेस करते हैं तो गवर्नमेंट को tax तो देना पड़ता है। जैसे दोस्तों देखिए, चलिए आपको बताते हैं कि एक कोई भी आईडी खोल के बताते हैं उसमें PAN card के लिए क्या important रहता है। देखिए दोस्तों, जैसे मान लो हमने ये आईडी खोली और आईडी में देखते हैं आपको यहाँ पे Information रहती है, जो यहाँ पे Information में देखिए ये है पैन या जी I N number. तो दोस्तों PAN card का इसमें नंबर डला हुआ है, तो PAN card बहुत important रहता है हर एक आईडी के लिए। जैसे दोस्तों आपको बताएँ, अगर मान लो आपका PAN card नहीं लगा रहता है और आपकी कोई इनकम जनरेट होती है, जैसे आपको बताएँ, चलिए देखिए हमारे पास कैलकुलेटर है, अब इसमें आपको बताएंगे कि tax कितना और कैसे कटता है। अब दोस्तों मान लीजिए आपके पास एक हज़ार का चेक जनरेट हुआ। अब एक हज़ार का चेक जनरेट होता है तो गवर्नमेंट का tax लगता है, वो लग जाता है बीस परसेंट। अब दोस्तों एक हज़ार का बीस परसेंट आप खुद निकाल के देखिए, हम इसका बीस परसेंट निकाल के देखते हैं। ये दोस्तों किया तो बीस परसेंट मतलब कितना दोस्तों, दो सौ, दो सौ रुपये आपका कट जाएगा। कहने का मतलब ये है कि जो हमारा एक हज़ार आया था, एक हज़ार में से दो सौ माइनस हो जाएगा, तो बचा कितना? देखिए दोस्तों, ये बचा आठ सौ रुपये। यहाँ दोस्तों ये सिर्फ आठ सौ रुपये ही हमें मिल पाएगा अगर हमारे पास PAN card नहीं है तो। तो दोस्तों PAN card बनवाना बहुत important है। अगर आप PAN card बनवा लेते हो तो आपका tax नहीं कटेगा और आप अपना पूरा का पूरा पैसा ले सकते हैं। Thank you दोस्तों। अगर और भी जानकारी चाहिए तो कमेंट करें और लाइक करना ना भूलें। हम ऐसे वीडियो बनाते रहते हैं। Thank you.